Mehul Choksi ने ABP news के सवालों का जवाब दिया। चोकसी ने क्या क्या खुलासे किए, क्या क्या राजों से पर्दा हटाया, बड़ी बातों के लिए सीधे चलते हैं चित्रा के पास।
बिल्कुल नेहा, हमारे दर्शक बेहद गौर से ये पूरा का पूरा इंटरव्यू देख रहे थे। अब बड़ी बातें उसने अपने इस आधे घंटे के इंटरव्यू में क्या क्या कही हैं, जल्दी से अपने दर्शकों को हम बता देते हैं। वर्ल्ड एक्सक्लूसिव इंटरव्यू हमारे दर्शक देख रहे थे। ABP news के इंटरव्यू में बोले Mehul Choksi, कई बड़ी बातें, बड़ी जानकारी उनकी ओर से दी गई। उन्होंने कहा कि मैंने या मेरी कंपनी ने कोई फ्रॉड नहीं किया है, यानी कि फ्रॉड के जो आरोप लग रहे हैं उससे सीधे तौर पर उन्होंने इनकार किया। कहा बैंक ने मुझे बलि का बकरा बनाया है, यानी कि कहीं ना कहीं पूरा ठीकरा बैंक के ऊपर फोड़ते हुए। मेरे खिलाफ जब शिकायत हुई तब मैं अमेरिका में था, यानी कि यहां पर भी अपने आप को बचाने की कोशिश करते हुए Mehul Choksi शिकायत होने के बाद बिना जांच के ही छापे मार दिए गए और इस तरह से मुझे और मेरी कंपनी के लोगों को परेशान करने की कोशिश की गई। Nirav Modi की कंपनी में पार्टनर रहा हूं, हालांकि Nirav Modi को लेकर ज्यादा कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं हुए Mehul Choksi. 2000 के बाद नीरव की कंपनी से मेरा कोई मतलब नहीं रहा। शीला रावल ने इसके आगे जब सवाल पूछा तो Nirav Modi को लेकर ज्यादा कुछ बोलने के लिए वो तैयार नहीं दिखे, लेकिन बैंक के मुताबिक कागज में मुझे पार्टनर दिखाया गया। एंटीगा में पासपोर्ट का आवेदन साल भर पहले किया था, उसके पीछे का मकसद भी Mehul Choksi की ओर से बताया गया। बिजनेस बढ़ाने के लिए एंटीगा का आवेदन किया था, यानी कि पासपोर्ट के लिए आवेदन बिजनेस को और ज्यादा बढ़ाने के लिए मैंने किया था। मैं राजनीति का शिकार हो गया हूं, Mehul Choksi ने ये बड़ी बातें कही, यानी कहीं ना कहीं राजनीति को भी अपने पीछे ये बताते हुए कि दरअसल मैं इसका शिकार हुआ हूं, मेरी कोई गलती नहीं है, एंटीगा से भी निकाला जा सकता हूं, इस बात का डर जाहिर करते हुए Mehul Choksi भांजे Nirav Modi के रिश्ते पर मामा Mehul Choksi ने चुप्पी साधे रखी, ज्यादा कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं हुए। शायद 7 से 8 हजार करोड़ की संपत्ति जब्त हुई है, इस बारे में Mehul Choksi की ओर से जानकारी भी दी गई। साथ ही ये भी उन्होंने कहा कि जैसे खराब दिन आए वैसे अच्छे दिन भी आएंगे, यानी कि अपने अच्छे दिनों का इंतजार करते हुए एंटीगा में बैठे Mehul Choksi की ओर से किया जा रहा है। फर्जीवाड़ा, धोखाधड़ी और हवाला के केस दर्ज हैं और खुद उनकी ओर से कहा गया कि 16-17 एजेंसियां जो हैं वो मेरे पीछे पड़ी हुई हैं। सीबीआई, इनकम टैक्स, ईडी का शिकंजा Mehul Choksi के ऊपर कसा हुआ है। गीतांजलि, जिली और नक्षत्र के मालिक है Mehul Choksi. इस तरह की कई कंपनियां जिनका विदेशों में भी काफी बड़ा व्यापार, और वो Mehul Choksi अब फूट फूट कर ABP news के कैमरे के सामने रोते हुए और ये कहते हुए कि दरअसल मैं राजनीति का शिकार हुआ हूं, मुझे फंसाया गया है, मेरी कोई गलती नहीं है। तो ये बड़ी बातें नेहा Mehul Choksi की ओर से आज के इस इंटरव्यू में कही गई हैं।
ये है ABP news, आपको रखे आगे।